अभी हमने ये बात की कि पाकिस्तान को Export Marketing के ज़रिए क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। ये वो बेनिफिट्स हैं जिसको हम कहते हैं मैक्रो लेवल बेनिफिट्स। इसके साथ साथ हमें ये भी देखना है कि माइक्रो लेवल पे यानी इंडिविजुअल एक्सपोर्टर को या कंपनी को Export Marketing से क्या बेनिफिट मिल सकता है। इसमें जो पहली बेनिफिट है वो है increased market share. Market share से मुराद ये है कि उस किसी भी प्रोडक्ट की जो टोटल मार्केट है, टोटल सेल्स हैं दुनिया में, उसका कितना हिस्सा है जो कि कंपनी एंजॉय कर रही है, यानी कि फर्म जो है उसका कितना हिस्सा वो बेच रही है। फॉर एग्जांपल, अगर कोई प्रोडक्ट सारी दुनिया में 100 करोड़ डॉलर की बिकती है और आप 1 करोड़ डॉलर की बेचते हैं, तो इसका मतलब है कि आपका मार्केट शेयर 1% है। Keeping this example in mind, through exports, any company can increase its market share because now it has more markets to play on. एक मुल्क से निकल के दूसरे कई ममालिक में या अपनी अशिया फरोख्त करके अपने मार्केट शेयर को बढ़ा सकती है। इसी तरह जब आप मार्केट शेयर बढ़ाएंगे तो दूसरे मुल्कों में जाएंगे, दूसरे मुल्कों में जाएंगे तो आपकी सेल्स बढ़ जाएंगी। आपकी सेल्स बढ़ेंगी तो सेल्स बढ़ने के साथ साथ कंपनी का प्रॉफिट, नफ़ा वो भी बढ़ता चला जाएगा। और यही वजह है कि आप देखते हैं जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं उनमें से ज़्यादातर जो कंपनीज हैं उनके हेडक्वार्टर्स जो हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज में हैं, and they made themselves rich through exports in various countries of the world. Then we can also see that there is optimum use of production capacity. तो आपकी जो अशिया को पैदा करने की सलाहियत है वो बढ़ जाती है और उस बढ़ी हुई सलाहियत का बेहतरीन इस्तेमाल हमें नज़र आता है एक्सपोर्ट्स के ज़रिए। जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हम अपने मौजूदा वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल भी कर सकते हैं और उसके साथ साथ हमारा स्केल ऑफ प्रोडक्शन जो है वो भी बढ़ जाता है। स्केल ऑफ प्रोडक्शन के बढ़ने से कॉस्ट भी कम हो जाती हैं और मुनाफे में मज़ीद इजाफा मुमकिन हो सकता है। और एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि अब जो कंपनी है, जो फर्म है, वो सिर्फ डोमेस्टिक मार्केट पे डिपेंडेंट नहीं रहती। सिर्फ उसको यही नहीं होता कि मैंने यहाँ इसी मुल्क में फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में ही बेचना है, और अगर यहाँ पे कंपटीशन बढ़ जाता है, अगर किसी वजह से सेल्स कम हो जाती हैं, तो there are hundreds other possibilities, there are various other countries where the company can sell its products successfully.
तो जहां कुछ फायदे हैं वहां पे कुछ रिस्क भी हैं। There are certain additional risk. एक तो रिस्क है, every business has a risk. Business की तो डेफिनेशन ही यही है कि कोई भी बिजनेस रिस्क के बगैर नहीं हो सकता, लेकिन एक्सपोर्ट्स के जो रिस्क हैं वो कुछ एडिशनल रिस्क हैं, यानी ये उन रिस्क के अलावा हैं जो कि कोई भी बिजनेसमैन मुल्क के अंदर अशिया बेचते हुए रिस्क उठाता है। उसके अलावा जो रिस्क हैं उसको हम एडिशनल एक्सपोर्ट रिलेटेड रिस्क कहते हैं। वो क्या है? Number one is greater competition. एक मुल्क में तो आपके लोकल कॉम्पिटिटर्स हैं जो कि उस मुल्क में आपके साथ मुकाबला कर रहे हैं, लेकिन जब आप बैनुल अक़वामी तजारत में जाते हैं, जब आप इंटरनेशनल ट्रेड में जाते हैं, जब आप दुनिया के बेशतर ममालिक में अपनी अशिया बेचने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ पे अब आपको एडिशनल इंक्रीज्ड नए कॉम्पिटिटर्स के साथ भी सामना करना पड़ता है। वो जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो वहाँ के लोकल कंपनीज भी हो सकती हैं और वो जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो दूसरे ममालिक से आपकी तरह के आए हुए एक्सपोर्टर्स भी हो सकते हैं। इसलिए आपको ज़्यादा तैयारी और ज़्यादा प्रिपरेशन, ज़्यादा मार्केट रिसर्च के साथ किसी दूसरे ममालिक में कदम रखना पड़ता है। Then there there is risk from the point of view of payment. ये हो सकता है कि पेमेंट जो है वो स्लो हो उसकी निस्बत जो कि आपको मुल्क से मिल रही हैं अपने, और ये भी हो सकता है कि समटाइम्स जो आपकी पेमेंट्स हैं उनके डूबने का भी ख़तरा हो, यानी कि वो बैड डेट्स बन जाएं। और उसकी उसकी बुनियादी वजह ये है कि आप की जो फिजिकल एक्सेस है टू those importers वो उतनी नहीं है जैसी कि आपके मुल्क में पॉसिबल है। Similarly, there are more financial constraints in establishing brands. Brand establishment needs a lot of financial investments, and if this financial investment is seen from the point of view of many other countries, तो वो उसका impact और उसकी ज़रूरत कहीं ज़्यादा हो जाती है जो कि आपके फाइनेंशियल रिसोर्सेज को आ, की ज़रूरत को बहुत ज़्यादा अहमियत देती है। इसी तरह जब आप एक्सपोर्ट करते हैं तो आप कोई पार्टनर ढूंढते हैं दूसरे मुल्क में जो कि आपकी अशिया को की वहाँ रिप्रेजेंटेशन करेगा, जो अशिया आपसे मंगवाएगा और उस बैरूनी मंडी में बेचेगा। उस मंगवाने वाले को हम इंपोर्टर कहते हैं। तो जो आ, आप अशिया भेजते हैं वहाँ पे, उसमें आपके आपकी जो है एक बहुत हद तक डिपेंडेंस बढ़ जाती है इंपोर्टर पे, क्योंकि इंपोर्टर ना सिर्फ आपको ऑर्डर्स देता है बल्कि ऑर्डर्स के साथ साथ फीडबैक भी देता है, मार्केट का जो रिस्पॉन्स है वो भी कन्वे करता है। और चूंकि आप खुद वहाँ पे नहीं हैं इसलिए इन सर्विसेज के लिए आपको डिपेंड रहना पड़ता है इंपोर्टर पे। और एक और बड़ा ख़तरा जिसके आगे जाके हम ज़्यादा बात करेंगे वो है काउंटरफीट प्रोडक्ट्स, यानी कि आपकी प्रोडक्ट को देखते हुए जाली या स्पूरियस प्रोडक्ट्स भी मार्केट में आ जाती है।